जै मात आदी दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ अस्टिमी नौमी की कन्या पूजन में बनने वाले काले चिनों की रेसिपी, वो भी एकदम नई टेप्स और ट्रिक्स के साथ, जिस से चने तो बनेंगे खिले खिले और साथ में कंजके भी मांग के ख चुरू करते हैं, लेट्स सी, तो दोस्तों, जैसा आज मैं बना रही हूँ नवरात्रे स्पेशल काले चैने, तो उसके लिए सबसे पहले हमें कडाई रख देंगे, और उसमें डाल देंगे तेल या देसी घी, इसे गरम होने देंगे, जब तेल अच्छे से गरम हो तो इसमें हम डाल देंगे साबुत, जीरा, और साथ में डाल देंगे हींग, और जब ये दोनों चटकने लगेंगे अच्छे से, तो इसमें हम डाल देंगे एक बड़ा टमाटर कटा हुआ, और साथ में 2-3 हरी मिर्ची, जिनको मैंने कटकर रख रख हैं इन सब को, और मसाले डाल देंगे लाल मिर्ची पाउडर, और साथ में डाल देंगे धनिया पाउडर, और अब इसमें डालेंगे हम छोले मसाले, जिसे हम चना मसाला भी कहते हैं, और थोड़ा सा डाल देंगे नमक, प्योंकि मैंने चनों को उबाल लिया है, थोड़े से नमक और हल्दी क तो इसलिए हम थोड़ा नमक यह डालें कहीं जादा ना हो जाए और इनने आप अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद कम से कम इन्हे एक मिनट के लिए हम ढग कर पका देंगे तो जितने ये मसाले और तमाटर पकते हैं मैं आपको चने दिखा देती हूँ कि वो कितने अच्छ से गल चुके हैं तो friends आपको देख रहा हूँगा कि हमारे चने बिल्कुल अच्छ से गल चुके हैं जिने मैंने रात को भिगोया था और सुबह इन में 2-3 सीटिया लगा दिए जब तक एक गल गए है तो अब मैं आपको दिखाते हूँ कि हमारे टमाटर भी बहुत अच्छे से गले हैं या नहीं तो अभी टमाटर थोड़े खड़े लग रहे हैं तो यह जो चने वाला पानी है थोड़ा सा पानी हम इसमें डाल देंगे और इसे चला देंगे टमाटरों को और मसालों को कुछ इस तरह से जिससे की टमाटर बिल्कुल अच्छे से गल जाए और मसाला भी अच्छे से पक जाए और इसे एक बार फेर से कम से कम एक दो मिनट के लिए ढखकर पकाएंगे तो अब दो मिनट हो चुके हैं अब इसे हम खोल के देखते हैं तो आपको दिख रहा होगा कि टमाटर ने तेल छोड़ दिया है मसाले भी अच्छे से भुण चुके हैं और खुश्बू अच्छे से आ रही है तो यहां मैं आपको एक टिफ्स दिना चाओंगी कि इसमें आप इस टाम थोड़ी से डालने कसूरी में थी इससे काले चने का स्वाद बढ़ जाता है और खुश्बू भी बढ़ी अच्छी आती है जिससे यह कंजिकों को स्वादस लगते ही हैं बढ़ों को भी बहुत पसंद आने लगते हैं अब यह जो हमारे पास उबले हुए चने हैं उन्हें हम डाल देंगे इस टमाटर में यह मैंने डाल दी है सारे टमाटर के अंदर अपने चने उबाल कर रखेते जिनको मैंने हल्दी और नमक के साथ और इन अच्छे से चलाएंगे और कम से कम इसे हम 5 मिनट तक तो ऐसे ही चलाते हुए पकाएंगे और उसके बाद इसे हम ढख कर पकाएंगे कम से कम 10 मिनट के लिए जा जब तक कि इनका पानी सोख ना जाए तो फ्रेंट्स मैंने इसे उखाड लिया था विसमें थोड़ा थोड़ा पानी बचा है आप लोगों को दिख रहा होगा तो इस टाइम हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला और गरम मसाला डालकर एक बार फिर से चलाएंगे और चनो को थोड़ा साम चमचे से दबा देंगे और अब हमारे चनो का जो पानी है वो बिल्कुल खतम होगी है बबल्स बहुत छोटे छोटे आपको दिख रहे होंगे इस तेम हम गैस को करतेंगे बंद और इसके ओपर एक मुठी भरकर डालेंगे हरा धनिया और हरा धनिया डालने के बाद कम से कम 15 मिनिट के लिए ऐसे ढखकर रख देंगे तो 15 मिनिट के बार मैंने इसको डाल दिया था इस बड़े बाउल के अंदर 15 मिनिट रखने से यह हुआ कि जो थोड़ा बहुत पानी था इसके अंदर चुन में वो आपस में इनों ने पी लिया और हमारे चने एकदम सॉफ्ट अंदर और भार से खिले-खिले बनके तयार हुआ है तो दोस्तों मेरे तो कंजा के स्पेशल काले चने बनके हो गए हैं तयार आपको आज की रेसेपी और टिप्स कैसे लगए मुझे जरूर बताईएगा तो मैं चलते हूँ फिर मिलूँगी अगली वीडियो में बस जाते जाते इतना कहूंगी कि वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा और जो आज पहली बार मेरे चैनल के आ आ रहे हैं